बोल बेटा क्या मुझे है अरे पिताजी एक काम कर सकते हो आपकी रहने से इस घर में रोज कलय होती है रोज जगड़े होते हैं बाप समझ गया बाप ने का बेटा आगे मत बोल एक सब्द भी मत बोलना आगे एक सब्द भी ये बाप बरदास्त ना कर पाएगा तुझो कहने जा रहा है वो निर्णे मैंने पहले ही रह लिया है राथ ही मैंने निर्णे में लिया है कि अब मुझे ये घर छोड़ देना चाहिए अब इस घर में रहने लायक मेरे नहीं नहीं है ये नरक हो चुगा मेरे लिए मैं जा रहा हूँ बेटा बच्चे ने इतनी हि मत नहीं हुई की पिता जी एसा मत करो जाने लगा वो फूरा पोदे को बहुत प्यार करता था बच्छे से ज़ादा पौदे पर मोई था दोरा दोरे कि तुम मत जाओ, मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकता हूँ, लिपट गया दादा जी से आकर, दादा जी तुम मुझे चोड़ कर मत जाओ, मैं कहां सहूँगा, किस के साथ खेलूँगा, किस से बाद, कौन मेरी डिमांड पूरी करेगा, दादा जीन का बेटा, चाती से लग दादा जी ने कहा बेटा, देख तेरे मम्मी पापा को मेरा यहां रहना अच्छा नहीं लगता है, इसलिए मैं एक घर चोड़ करके, मैं तुस्से मिलने आऊंगा, तुई स्कूल जाएगा, तो रास्ते में मिल लूँगा, सड़क पे मिल लूँगा, उस बोते ने कहा कि द दादा जी नहीं करना, जाने दो उनको, बच्चा दोड़ा दोड़ा गया, दूसरे कमरे में, थंडी के दिन थे कड़कडाती ठंड, एक कंबल उठा के लाया, दादा जी, आप कुछ नहीं ले जा रहे न, एक कंबल ले जाओ, यह मेरी दादी का कंबल है, वो हरी द्वार गई थी तो वहां से खरीद के लाई थी, यह मेरे माबाप का नहीं है, माने का चल दे दे कंबल, क्या बिगड़ता इस से अच्छा कंबल ले आएंगे, दादा जी के कंबल दिया पोते ने, उसने चाती से लगाया कंबल को, यही मिला उसे पूरी जिंदगी लिए, जिसके लिए मकान, दुनिया, सब कुछ बसाई, यह कंबल हाथ लगा है लाइस्ट में, क्या मिलता इस आदमी को, कुछ नहीं, कंबल ले जाने लगा, पोता आया, बोले ठैरो दादा जी, ऐसे मत जाओ, आप जा रहे हैं, आपने यह मकान अपने बच्चे को दे दिया, यह सारा प मैं बहुत प्यार करता हूँ, थोड़ी निसानी मुझे आपकी चाहिए, क्या लेगा बच्चे मेरे से मेरे पास कुछ नहीं है, केंची लेकर आया, कंबल को आधा काट दिया, माने कहा पागल, यह कंबल क्यों काटा है, ना तेरे काम का रहा, ना दादा जी के काम का रहा, दो तुकड़े कर दिये, भोले मा, मैं जानता हूँ एक कंबल दादा जी के काम का तो नहीं रहा, लेकिन मेरे बहुत काम का है कंबल, भोले क्यों, भोले जैसे आप दादा जी को घर से निकाल रहे हो, और बड़ा होकर जम मैं तुम्हें निकालूंगा, तो आधा कंबल मानिवर, उस बुड़े बाप की आँखें डब डबा गई, मैं दूना तुम्हें, जब तुम अपनी कमाई का अपने पिता को कुछ नहीं दे रहे हो, तो मैं भी तुम्हें क्यों दूंगा, आधा कंबल समाल के रखूंगा, मैं अपनी जिंद की मैं, बुड़ा चला गया, आधा कंबल सीने से लगाए, चला गया नजने, कहा जारा है उसे नहीं पता, कहा जाएगा ये भी नहीं जानता है, वह चलते जारा, चलते जारा, चलते जारा, एक फोटोग्राफर की दुकान पे पहुँच गया, उसने देखा, नजने क्या सुझी बुड़ापे मैं उसको कंबल दवाए हुए सीड़ियां चड़ा गया फोटोग्राफर से बोला कि बेटा मेरी एक फोटो खीच सकता है उने कहा दादा जी को क्या हो गया फोटो खीच दे आँखों में कीचड तूटा हुआ चस्मा फटा हुआ कंबल उसने कहा दादा जी खीचुगा मैं फोटो आईए बैठिये उसको बिठाया फोटोग्राफर ने रुमाल से दादा जी का मुँ साप किया इतनी जोर से बुढ़े ने उसके हाथ पकड़े कि वेटा जिसकी गंदगी बच्पन में साप की उन बच्चों ने मूना पोच्चा एक बात याद रखना बारामती वालो ये कभी कभी जो प्यार अपनों से नहीं मिलता वो पड़ोस में प्राप्त हो जाया करता है उसने कीचर पोच्चा चस्मा सही किया धादा जी ये चस्मा तूटा है ये तार निकला है इसका सही किया क्या करूँ बेटा जो कल तक आँखों के तारे थे उन्होंने चस्मे का तार में इस्तर हो गया अब में रहे फोटू निकाली फोटू निकालने के बाद दादा जी ने अपने जेव में हाथ डाला एक फटा पुराना केवल ये फटा पांच का नोट है तू रख तेरे बहुत काम आएगा उसने का नई दादा जी मुझे नई चाहिए मुझे रख ले बेटा रख ले मुझे नई चाहिए तो बुड़े ने कहा अपनी नहीं मेरी खुशी के लिए रख ले दादा जी आपको ये पांच रुपया देने में खुशी मिलेगी उसने कहा लाओ मुझे देदो उसने पांच का नोट देखा भटा सा था आज वो पांच का नोट हजारों की गड़ियों के सामने भारी पड़ रहा था उस फोटोग्राफर को उसने लिया पांच का नोट डाला दादा जी ने कहा दो दिन बाद मेरी फोटो देदेना मुझे बोले ठीक है दो दिन भीते दो दिन बाद दो लड़के पहुँचे फोटोग्राफर के पास बोले भाई साम दो दिन पहले एक दादा जी ने यहां फोटू किचाई थी, वो फोटू हमें चाहिए, आप कौन है, हम उनके लड़के हैं, यह डॉक्टर है, इंजीनियर है, आप उनके लड़के हैं, आपको कैसे पता कि फोटू किची है, बुले बड़ा अपसोस है, कि जिस जिन तेरे मेर पिता तुमारे यहां से फोटू किचा के जा रहे थे, और इन सीडियां उतर रहे थे, आगे महुचे हैं, उनका एक्सिदेंट हुआ और वो दुनिया में नहीं रहे, जब हमें सूचना मिली हम गए, जब तक प्रान पखेर उड़ गए, उनके कुर्ते के जेब में तुमार यहां आये हैं, वो फोटू तो दिखाओ ज़रा, फोटू दिखाई, अरे ये फोटू किसी है तुमने, ये फटे से कपड़े तूटा सा चस्मा, आखों में कीचर, बोले एक काम करो, कंप्यूटर का जमाना है, इसमें एडिट कर दीजिए, अच्छी सेरवानी पहना दो इ लगेंगे, वो जोदेंगे, पांच हजार रुपए लगेंगे, बोले देंगे, पांच हजार रुपे, ये वो आउलाद, इसने जीते-जी बाप को पांच रुपे नहीं दिये, वो पांच हजार की फोटू ले रही है, उस आदवी ने पूछा, कि आप इतनी बड़ी है सारी समाज हमारे हाएगी जितनी सुन्दर फोटू बना सको फोटू बना दीजिए कल सारे लोग स्रिधानजली सभा में उपस्थित होंगे कि यह माबाग का सम्मान कि फोटूओं पर फूल चढ़ाने वालों जीते जी तो शब्द प्यार से नहीं होते हो कैसी उलाद है कि जीते जी बाप के लिए नए कपड़े नहीं आते मर जाए तो नया कफन खरीदने दोड़ते हो ध्यानों रखिए मेरे भाई आप से नवेदन है लासों पर फूल मत चढ़ाना कोई बात नहीं है जीते जी बाप से फूल ने असी बाते जरूर किया करो तुम्हारा जीवन सार्थकों का ये संस्कति होना चाहिए भारत की मेरे सानित में मुझे बड़ा दुख है कि मैं संत होकर मुझे एक ब्रधास्रम बनाना पड़ा जहां बुजुर्ग लोग रहा करते हैं यसे यसे लोग आते हैं मेरे पास आशु बहाते हैं और एक घर की दुनिया से बाहर निकल के देखो अपने ही घर को दुनिया मस समझे आते हैं मेरे पास माराज ये जिन्दगी का अंतिम पड़ाओ कुछ ब्यवस्ता करो हमारा बेटा हमें घर से एक बेटा मेरे पास आया अपने मा को लेकर माराज आपका ब्रधास्रम बना है आपका वासल धाम बना है मेरी मा को वहां रख दीजे मिनका शर्म आना चाहिए तुझे एक बेटा कह रहा है कि ब्रधास्रम में रख दो मा निवर मैंने उससे कहा तुझे तो चिल्लू भर पानी में टूपके मर जाना चाहिए जिस माने कोख में रख तू घर में नहीं रख सकता है बापिस लेके जा इस मा को बोले आप ने क्यों बनाया ब्रधास्रम मिनका में इसलिए नहीं बनाया कि कोई अलाद अपने बाप को मेरे पास भेजे नहीं भाई ये तो मेरे लिए सबसे बड़ा पाप हो जाएगा और मैं बारा मती में कह रहा हूँ फुलक सागर इस देश से ब्रधास्रम की परंपरा खत्म होना चाहिए समाप्त होना चाहिए एक भी अल्ट हाउस इस देस में नहीं होना चाहिए ये बदनुमा दाग है भारती संस्कति पर लाल किला सान हो सकता है कुट्ब मिनार सान हो सकती है ध्यान रखना ताज महल सान हो करता है देश की लेकित ब्रधास्रम देश की सान नहीं है भारती ता भारती संस्कति पर मारा हुआ तमाचा हुआ करता है एक बेटा माबाप को ब्रधास्रम में रखता है मैंने उसे एक घंटे समझाया बेटा मां को मत निकाल अपने घर से एक घंटे मैंने उसे समझाई दी वो अपनी माँ को बापिस ले गया, ध्यान रखिए मानिवर्द, मैं एक भावना रखता हूँ मेरा और हम जैसे संतों का जीना साल तक हो जाएगा जब ब्रद्धास्रम रात और रात खाली हो जाएगा मेरे भाई हर बेटा अपने मावाप को अपने घर ले जाए कौन सी सान है ये मैंने बनाया है इसलिए बनाया कि उन बुजर्गों को सहारा दूँ जिनके उलाद नहीं है ध्यान रखिए उलाद होने के बाद मावाप हमारे पास आए शरण में बेकार की जिन्दकी है ये ध्यान रखिए अब से निवे दन है एक बुड़ी मा जिसने उलाद को पढ़ाया लिखाया लेकिन वो उलाद उस बजमा से नफरत करती थी दिकार है वो उलाद जो मा से नफरत करती है पिता से नफरत करती है यही नफरत थी उसे बस वो कहता था मा तू मेरे सामने मताया कर तू मनहूस है मैं तेरा चेहरा देखना पसंद नहीं करता हूँ मा रो लेती चुपके चुपके पाल पोस के बढ़ा किया पढ़ाया लिखाया ओलाद के रही हम तेरा चेहरा देखना नहीं चाहते तू हमारे सामने मात आया कर मात आती मा की ममता थी विचारी क्या करे इस्कूल जाती टिफिन देने जाती बच्चे का भोजन देने जाती बच्चे से कोई पूचता कि ये बुरिया कौन है मालुम है वो ऐसी आउलाद ऐसी कायर आउलाद जो अपने दोस्तों को कहता ये नौकरानी है जो हमारे घर से हमें टिफिन लाके देती है मा जब सुनती तो सीना चलनी हो जाता उसका ये नौकरानी है ये कामदाली है घर में आके जगड़ा करता तु टिफिन लेके मत आया कर मेरे स्कूल में मुझे भूत नफरत है तुस्से यह सी ओलाद जिसके लिए इश्वर के सामने हाथ फैलाए आज वही इश्वर का बरदान उसे अभी शाफ लग रहा है ओलाद पसंद नहीं करती है एक बात ध्यान रखना मा कैसी भी हो मा तो मा होती है वेरे भाई मा काली हो, मा गोरी हो, मा बच सूरत हो एक बात ध्यान रखना मा की सूरत नहीं देखी जाती मा का दिल देखा जाता है मेरे भाई इतनी आमे इसलिए नफरत थी उसे कि उस मा की एक आख नहीं थी तू कानी है मेरे सामने मत आया कर मा रो लेती चुपके चुपके